Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me HARSHADA NADGE and you are watching my YouTube channel. तो दोस्तों, भारत में लगभग दो लाख छिहत्तर हज़ार कोरोना के न्यू केसेस दर्ज हो चुके हैं, जिसके वजह से lockdown एक्सटेंड हो चुका है, जिसका असर सीधे सीधे बिजनेसमैन, अनएम्प्लॉयमेंट, education सेक्टर और जीडीपी और माइग्रेट पीपल के ऊपर साफ देखा जा सकता है। आज इस व्लॉग में हम इनमें से ही एक बड़े मुद्दे पे बात करेंगे जो education से जुड़ा हुआ है। दोस्तों, आप सभी ये तो जानते ही होंगे कि education स्टूडेंट्स के लिए कितनी इम्पोर्टेंस रखती है। अगर वो अच्छे से education गेन नहीं करेंगे तो उनके फ्यूचर का क्या होगा। और सोचिए कि अगर स्टूडेंट अच्छे से education गेन नहीं करेंगे तो देश के फ्यूचर का क्या होगा। स्टूडेंट्स घर पर बैठकर ही पढ़ाई कर रहे हैं, घर पर बैठकर ही ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं और घर पर ही वो एग्ज़ाम दे रहे हैं। जिस तरह से एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी की तरह हम इस टॉपिक को भी इसी आधार पर देखेंगे कि बच्चों का घर पर बैठकर education लेना ये अच्छा है या फिर बाहर जाकर school में जाकर उनका education गेन करना ये ठीक है। रिसेंटली ही न्यूज़ आई थी कि महाराष्ट्र के एक हॉस्टल में 299 स्टूडेंट्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए और द न्यू इंडियन एक्सप्रेस के माध्यम से ये पता चला है कि 550 स्टूडेंट कोरोना पॉजिटिव पाए गए दो दिन में, और ये खबर 26 फरवरी 2021 को पब्लिश हुई थी। और दोस्तों, सिर्फ महाराष्ट्र ही एक ऐसा स्टेट नहीं है, बल्कि ऐसे बहुत से स्टेट हैं जहाँ पे स्टूडेंट्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए, जैसे कि न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में 300 स्टूडेंट कोरोना पॉजिटिव पाए गए। तेलंगाना में अराउंड 100 स्टूडेंट्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए और हरियाणा में 54 स्टूडेंट्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए। और मध्य प्रदेश के भोपाल से चार गवर्नमेंट school के टीचर्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए और थ्री स्टूडेंट्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए। और एनडीटीवी के वेबसाइट से हमें ये पता चला है कि तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा, तेलुगु, उत्तराखंड और जम्मू एंड कश्मीर, महाराष्ट्र, ये सभी स्टेट्स ने टेंथ क्लास के एग्ज़ाम के बोर्ड कैंसिल कर दिए हैं। और इतना भी सुनने में आया है कि ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड एग्ज़ाम भी कैंसिल हो सकते हैं। और आज जब सारे स्कूल्स एंड कॉलेजेस बंद हैं तो बच्चों को education गेन करने में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ रहा है। जैसे हम बात करें उन गरीब बच्चों की जो दो वक्त का खाना नसीब नहीं कर पाते, तो उनके पास कहाँ से वो स्मार्टफोन आएगा, कहाँ से वो ऑनलाइन फ़ीस के पैसे आएँगे जो वो जिसके ज़रिए से वो education गेन कर सकेंगे। जहाँ तक बात करें मिडिल क्लास फैमिली की, उनके पास स्मार्टफोन होगा, बट lockdown के वजह से उनके घर में कोई इनकम गेन नहीं हुई है तो वो ऑनलाइन फ़ीस के पैसे कैसे देंगे? और जिनके पास ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, वो भी प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, जैसे डेटा प्रॉब्लम होता है, नेटवर्क प्रॉब्लम होता है, इंटरनेट प्रॉब्लम हो जाता है और कभी-कभी स्टूडेंट्स की ये भी प्रॉब्लम होती है कि उन्हें क्लियर दिखाई नहीं देता है, जिसकी वजह से उन्हें कुछ समझ में नहीं आता या फिर जिस टॉपिक पे बात हो रही है वो चीज़ उन्हें समझ में नहीं आती। दोस्तों, बच्चे घर पर बैठकर education गेन तो कर रहे हैं, पर क्या ये पूरे मायने से सफल हो पा रहा है? बच्चे school जाकर education गेन तो कर सकते हैं, पर कोरोना के चलते ये इम्पॉसिबल हो रहा है। और school न जाने का एक और नुकसान ये है कि उनकी फ़िज़िकल education ये भी छूटती जा रही है। आज lockdown को लगे हुए डेढ़ साल से ऊपर होने वाला है और ये भी नहीं जानता कोई कि lockdown कितने समय तक चलेगा, ये कोरोना कब ख़त्म होगा। जिस तरह के घर के सभी लोग अपनी ज़रूरतों के लिए बाहर जाते हैं, अपने काम के लिए बाहर जाते हैं, तो आज का यूथ भी ये कर सकता है। आखिर कब तक स्टूडेंट्स इस तरह से घर पर बैठ के एग्ज़ाम देते रहेंगे? दोस्तों, अकॉर्डिंग टू मी, मैं अगर अपने नज़रिए से बताऊं तो छोटे बच्चों का school न जाना ये एक अच्छा डिसीज़न हो सकता है, क्योंकि वो शायद social distancing, mask, hand sanitizer इन तीनों चीज़ों का ध्यान न रखें और इन तीनों चीज़ों में से कोई एक भी चीज़ मिसिंग हो गई तो वो कोरोना से अफेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि कहते हैं ना दोस्तों कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। बट मुझे ऐसा लगता है कि जो बड़े स्टूडेंट्स हैं वो इन तीनों चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं। हैंड सैनिटाइज़र, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग, इन तीनों चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं और वो अपनी केयर भी कर सकते हैं और दूसरे की केयर भी कर सकते हैं, क्योंकि वो इस corona virus की बीमारी को जानते हैं और इससे लड़ने का तरीका भी जानते हैं कि इस corona virus को कैसे दूर रखा जाए। स्टूडेंट्स पूरे साल भर ना सही बट एग्ज़ाम्स के लिए तो स्टूडेंट्स school जा सकते हैं, जिससे उनकी साल भर की मेहनत रंग लाए। Because lockdown की वजह से जिस तरह से एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उसने तो सारे स्टूडेंट्स को एक बराबर कर दिया है। जो स्टूडेंट साल भर पढ़ता नहीं था वो lockdown में एग्ज़ाम दे के बहुत अच्छे तरीके से पास हो रहा है। तो सोचिए दोस्तों, ऐसे स्टूडेंट्स का फ्यूचर क्या होगा? क्या ऐसे स्टूडेंट का फ्यूचर अच्छा होगा? आप खुद ही सोचिए। बच्चे साल भर मेहनत करें और अच्छे से एग्ज़ाम दें, ईमानदारी से पास हो, और जो बच्चे एग्ज़ाम में पास नहीं हो पाते हैं वो अगले साल वापस से कोशिश करें और अच्छे नंबर से पास होने की कोशिश करें। अगर ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स school में जाके एग्ज़ाम देते हैं तो school को ये ध्यान रखना चाहिए कि वो corona virus से प्रोटेक्ट के लिए स्टूडेंट्स के लिए सारी सुविधाएं उपलब्ध कराएं, जैसे मास्क, हैंड सैनिटाइज़र और सोशल डिस्टेंसिंग।
आप मेरी बात से अगर सहमत हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अपनी राय। If you like the video so please like it and subscribe my YouTube channel. Thank you.